Welcome to join Indian air force classes friends, स्वागत है इस वीडियो में। आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ जीएस का पार्ट, जो आपके सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक है। तो फ्रेंड्स, यदि आप नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल, बेल आइकन को क्लिक करिएगा, जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। ठीक है फ्रेंड्स, तो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं यही कहूँगा कि मैंने अभी तक जितना भी कोर्स आपको करा दिया है, प्लीज़ आप उन्हें जरूर पढ़िएगा। आपका बहुत कुछ छूट गया है। मैंने वही क्वेश्चन लिए थे जो सिलेक्टेड क्वेश्चन है और आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। ठीक है, और आप उतना पढ़ लीजिए, आपको बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है। बहुत ही, मैं क्या बताऊं कि मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं जो एग्जाम में अधिकतर पूछे जाते हैं, जो रिपीटेबल क्वेश्चन है। ठीक है, तो बस लास्ट में ये कहूँगा कि वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा और नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आज का क्वेश्चन है, हमारे पृथ्वी में कितने परसेंट भाग जल है? ठीक है, क्या है, हमारे पृथ्वी में कितने परसेंट भाग जल है? ऑप्शन नंबर ए है आपका दो परसेंट, ऑप्शन नंबर बी है बहत्तर परसेंट, ऑप्शन नंबर सी है इकहत्तर परसेंट, ऑप्शन नंबर डी है उनहत्तर परसेंट। ठीक है, तो हमारी पृथ्वी में कितने परसेंट भाग जल है? तो इसका करेक्ट आंसर है इकहत्तर परसेंट। ठीक है, इकहत्तर परसेंट जल है हमारे पृथ्वी पर, इकहत्तर परसेंट जल है और उनतीस परसेंट स्थल है। ठीक है, उनतीस परसेंट स्थल है। तो इसका correct answer option number C. I hope आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हमारे सौर मंडल में पृथ्वी के लगभग समान ग्रह है। ठीक है, हमारे सौर मंडल में पृथ्वी के लगभग समान ग्रह है। फर्स्ट ऑप्शन है बुध, ऑप्शन नंबर बी है बृहस्पति, ऑप्शन नंबर सी है शुक्र, ऑप्शन नंबर डी है मंगल। ठीक है, तो हमारे सौरमंडल में पृथ्वी के लगभग समान ग्रह कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी शुक्र। ठीक है, पृथ्वी के समान ग्रह है वो है शुक्र, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अफ्रीका के गांधी के नाम से जाने जाने किसे जाना जाता है? अफ्रीका के गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए है आपका Mahatma Gandhi, option number B है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन नंबर सी है Nelson Mandela, option number D है लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, तो अफ्रीका के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका नेल्सन मंडेला को। ठीक है, नेल्सन मंडेला को अफ्रीका के गांधी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इन्हें वहाँ पर गांधी की पदवी दी गई है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भोपाल त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? भोपाल त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है आपका ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर बी है मिथाइल, ऑप्शन नंबर सी है methyl isocyanide, option number D है नन ऑफ दीज. ठीक है, तो भोपाल त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो, तो इसका करेक्ट आंसर है आपका मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का। ठीक है, मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का भोपाल में जब त्रासदी हुई थी उसमें गैस का जो रिसाव हुआ था वो हुआ था मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का। ठीक है, तो आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऑयल ऑफ और नेचुरल कमीशन का मुख्यालय है। ऑयल और नेचुरल कमीशन का मुख्यालय है। अब यह कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर ए है जयपुर में है, ऑप्शन नंबर बी हरियाणा में है, ऑप्शन नंबर सी है आपका मुंबई में है, ऑप्शन नंबर डी है उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। तो ऑयल ऑफ नेचुरल कमीशन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर है मुंबई में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, और मुंबई में स्थित है ऑयल ऑफ नेचुरल कमीशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, तारों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तारों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है पारसेक, ऑप्शन नंबर बी है प्रकाश वर्ष, ऑप्शन नंबर सी है तरंग दैर्ध्य, ऑप्शन नंबर डी है नॉट, जैसे हम कहते हैं नन ऑफ these, ठीक है। तो तारों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर है आपका प्रकाश वर्ष, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तारों के बीच की दूरी को हम प्रकाश वर्ष कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ठीक है। विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आठ मार्च को विश्व में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आठ मार्च को विश्व में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ठीक है। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन है, आपको स्टार लगा लेना है इसमें, मैंने हैज बना दिया है तो आप स्टार बना लीजिए इसमें, ठीक है। राजीव गांधी की हत्या कब हुई थी? ठीक है, क्या है, राजीव गांधी की हत्या कब हुई थी? तो मैं इसका डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ आपको, ग्यारह मई उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, ठीक है। ग्यारह मई उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में राजीव गांधी की हत्या हुई थी। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे गुरुदेव की उपाधि दी गई थी? किसे गुरुदेव की उपाधि दी गई थी? ऑप्शन नंबर ए है आपका Subhash Chandra Bose, option number B है Jayaprakash Bharti, option number C है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन नंबर डी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ठीक है। तो किसे गुरुदेव की उपाधि दी गई थी? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर है आपका रविंद्रनाथ टैगोर को, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी गई थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शुद्ध जल में डिटर्जेंट मिलाने से उसका पृष्ठ तनाव होता है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका घटता है, ऑप्शन नंबर बी है बढ़ता है, ऑप्शन नंबर सी है घटता बढ़ता दोनों है, ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ these, कुछ होता ही नहीं है। तो शुद्ध जल में डिटर्जेंट मिलाने पर उसका पृष्ठ तनाव जो होता है वो घटता है, ठीक है, घटता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के समय संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष था, ठीक है। आज़ादी के समय संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष था। ऑप्शन नंबर ए है भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन नंबर बी है Rajendra Prasad, option number C है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन नंबर डी है सरदार वल्लभ भाई पटेल।
तो आज़ादी के समय संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है भीमराव अंबेडकर। ठीक है, भीमराव अंबेडकर साहब जो थे वो आज़ादी के समय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त आयोग का कार्याल कार्यकाल होता है। वित्त आयोग का कार्यकाल होता है। ऑप्शन नंबर ए है five year, option number B है six year, option number C है four year, option number D है नन ऑफ these. तो वित्त आयोग का कार्य कार्यकाल होता है कितने वर्ष का? तो इसका करेक्ट आंसर है फाइव ईयर का। ठीक है, फाइव ईयर का कार्यकाल होता है वित्त आयोग का। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पिंपरी किसके लिए प्रसिद्ध है? पिंपरी किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर ए है लोह इस्पात के लिए, ऑप्शन नंबर बी है कागज़ के लिए, ऑप्शन नंबर सी है सोना के लिए, ऑप्शन नंबर डी है चांदी के लिए। ठीक है, तो पिंपरी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर है आपका कागज़ के लिए। ठीक है, अब पिंपरी कहाँ पर स्थित है आपको ये जरूर बताना है कमेंट बॉक्स में। तो पिंपरी किसके लिए प्रसिद्ध है? कागज़ के लिए। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, विद्युत प्रतिरोध को मापने की इकाई है। विद्युत प्रतिरोध को मापने की इकाई है। ऑप्शन नंबर ए है मेहो, ऑप्शन नंबर बी है ओम, ऑप्शन नंबर सी है अमीटर, ऑप्शन नंबर डी है नॉट, नन ऑफ these. तो विद्युत प्रतिरोध को मापने की इकाई कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ओम। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, विद्युत प्रतिरोध को मापने की इकाई है ओम, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान है। ऑप्शन नंबर ए है Paramvir Chakra, option number B Bharat Ratna, option number D है परम भूषण, ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ these. तो भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान कौन सा है? तो उसका करेक्ट आंसर है परमवीर चक्र। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, परमवीर चक्र। चलिए नेक्स्ट है आपका, भारत का नवनिर्मित उनतीस उनतीसवां राज्य कौन सा है? भारत का नवनिर्मित उनतीसवां राज्य कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है हैदराबाद, ऑप्शन नंबर बी है असम, ऑप्शन नंबर सी है गोवा, ऑप्शन नंबर डी है तेलंगाना। ठीक है, तो भारत का नवनिर्मित उनतीसवां राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर है आपका option number D Telangana. Option number D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तेलंगाना राज्य जो है वो भारत का उनतीसवां राज्य बना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। ऑप्शन नंबर ए है एशिया महाद्वीप, ऑप्शन नंबर बी है अफ्रीका महाद्वीप, ऑप्शन नंबर सी है अमेरिका महाद्वीप, ऑप्शन नंबर डी है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है फ्रेंड्स? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका एशिया महाद्वीप। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एशिया महाद्वीप जो है विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। <clears throat> ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत छोड़ो आंदोलन किस सन में हुआ? भारत छोड़ो आंदोलन किस सन में हुआ? ऑप्शन नंबर ए है उन्नीस सौ इकतालीस में, ऑप्शन नंबर बी है उन्नीस सौ बयालीस में, ऑप्शन नंबर सी है उन्नीस सौ पैंतालीस में, ऑप्शन नंबर डी है उन्नीस सौ पैंतीस में। ठीक है, तो भारत छोड़ो आंदोलन किस सन में हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। ठीक है, उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ भारत छोड़ो आंदोलन।
क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्पाइडरमैन का वास्तविक नाम क्या है? ठीक है, स्पाइडरमैन का वास्तविक नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है आपका पीटरसन, ऑप्शन नंबर बी है Peter Parker, option number D है Henry Hockley, option number D है नॉट, जिसे हम कहते हैं नन ऑफ these. ठीक है, तो स्पाइडरमैन का वास्तविक नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका पीटर पार्कर। ठीक है, स्पाइडरमैन जो हैं, जिन्होंने स्पाइडरमैन का रोल लिया है, उनका वास्तविक नाम क्या है? Peter Parker. Option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है आपका, पंचतंत्र किसके द्वारा लिखी गई है? ठीक है, पंचतंत्र किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन नंबर ए है विष्णु शर्मा के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है राकेश यादव के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है जयप्रकाश भारती के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी है आनंद कुमार के द्वारा। ठीक है, तो पंचतंत्र किसके द्वारा लिखी गई है फ्रेंड्स? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका option number A, Vishnu Sharma के द्वारा पंचतंत्र लिखी गई है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स एंड में यही कहूँगा कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो जय हिंद, जय भारत।